Hello everyone, this is Shikha Srivastava from Mathematics Farm. आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? आज हम लोग class 6 chapter 2 whole number में एक्सरसाइज 2.3 सॉल्व करेंगे। अभी मैंने पहला क्वेश्चन लिखा है। क्या है पहला question? Which of the following will not represent zero. इसमें से कौन सा जीरो को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, मतलब किसकी वैल्यू जीरो नहीं आ रही है। तो चलिए हम लोग सॉल्व करके देखते हैं कि किसकी वैल्यू जीरो आ रही है, किसकी वैल्यू नहीं आ रही है। 1 + 0, जब आप 1 में किसी नंबर को ऐड करते हो, जब आप 1 में 0 को ऐड करते हो या फिर 0 को किसी नंबर में ऐड करते हो, सपोज मेरा कोई नंबर a है, a में मैंने 0 को ऐड किया, a plus 0, सो a ही आएगा, क्योंकि 0 को आप किसी भी नंबर में ऐड करिए वही नंबर आता है। ओके, तो 1 में जब आप 0 को ऐड करेंगे तो क्या आएगा? 1 आएगा। 0 इंटू 0, जब आप 0 को 0 से मल्टीप्लाई करा देंगे तो क्या आएगा? 0 आएगा, इसकी वैल्यू 0 है। 0 बाई 2, जब आप 0 को 0 डिवाइड बाई 2 करेंगे, 0 कहाँ है? न्यूमरेटर में। जब न्यूमरेटर में 0 होता है और डिवाइड में डिनोमिनेटर में कुछ और होता है, कोई नंबर होता है, सो इसकी वैल्यू 0 आती है। 0 divide by any number not equal to 0। बस डिनोमिनेटर में 0 नहीं होना चाहिए, न्यूमरेटर में 0 हो और डिनोमिनेटर में कोई नंबर हो, not equal to 0। So 0 by any number is equals to 0, इसकी भी वैल्यू 0 आएगी। अब डी पार्ट में क्या है, सबसे पहले आपको सब्ट्रैक्ट करना है, फिर डिवाइड करना है 2 से। सबसे पहले सब्ट्रैक्ट करेंगे 10 माइनस 10 0 बाई 2। अब फिर से 0 न्यूमरेटर में है, जब 0 न्यूमरेटर में होता है डिनोमिनेटर में कोई नंबर होता है तो उसकी वैल्यू 0 आती है। 0 divide by 2 is equals to 0। आपको यह बताना था which of the following will not represent 0, इसमें से कौन सा 0 को नहीं रिप्रेजेंट कर रहा है? ये वाला नहीं कर रहा है, बाकी तो तीनों में 0 आ रहे हैं, बट इसमें 1 आ रहा है। सो आप क्या लिखेंगे? 1 प्लस 0 is या फिर will not represent 0, will not represent 0। जो 1 प्लस 0 है वो 0 को नहीं रिप्रेजेंट करेगा। होप स्टूडेंट्स आपको ये क्वेश्चन अच्छा समझ आया होगा। सो मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।